उन्नीस सौ चौहत्तर से himachal pradesh में अपना सफर शुरू करने वाली एच आर टी सी आज पचास वर्ष का सफर पूरा कर चुकी है। पचास वर्ष पूरे होने पर एच आर टी सी बारह अक्टूबर को शिमला में स्वर्ण जयंती समारोह मनाएगी और कई अन्य कार्यक्रमों का आयोजन भी करेगी। इसी कड़ी में आज शिमला एच आर टी सी मुख्यालय में वॉल ऑफ ऑनर और बस संग्रहालय का डिप्टी सी एम मुकेश अग्निहोत्री ने शुभारंभ किया, जिसमें एच आर टी सी के बेड़े में शामिल हुई बसों को दर्शाया गया है।
ये देखिए, एक बहुत ही शानदार और स्वर्णिम सफ़र रहा है हिमाचल पथ परिवहन निगम का एच आर टी सी, और पचास साल का सफ़र एच आर टी सी ने किया है। और सिर्फ आ, सरकार को नहीं अपितु हिमाचल के लोगों को भी इस पे जो है गर्व होना चाहिए। ये गौरव का विषय है कि ये एच आर टी सी ही है जो कि himachal pradesh के लोगों को उनके गंतव्य स्थलों पे छोड़ती है। दूर दराज, दुर्गम और कबायली इलाकों तक एच आर टी सी की रीच है। और एच आर टी सी को सिर्फ यही नहीं है कि वो हिमाचल वासियों को अपने घरों तक पहुंचाती है, लेकिन एक सुरक्षित सफ़र, एक अपनत्व का सफ़र जो है इस बस में बैठ के लोगों को होता है। तो इसलिए पचासवां साल हमारे लिए बड़ा महत्वपूर्ण है। पहले हम दो तारीख को इसका आयोजन कर रहे थे, इसके पचासवें सालगिरह का, आ, लेकिन अब हम बारह तारीख को आ, इसमें थोड़ा सा आंशिक फेरबदल किया गया है। और हमारे पास तीन हज़ार से अधिक बसों का फ्लीट है। और himachal pradesh में क्योंकि ना तो एयर ट्रैवल है बहुत बड़े पैमाने पे, ना ही रेल ट्रैवल है, इसलिए सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है एच आर टी सी का सफ़र। और एच आर टी सी को सिर्फ आप व्यापारिक दृष्टिकोण के नज़रिए से नहीं देख सकते। एच आर टी सी को सामाजिक सरोकार के नज़रिए से देखना पड़ता है। और ठीक है, एच आर टी सी की जहाँ पे प्रशंसा होती है, हम तो यही कहेंगे कि हिमाचल के लोगों को कि एच आर टी सी की आप इस बात के लिए प्रशंसा करें कि वो उन्होंने आप आपके साथ निभाई है और इतना लंबा सफ़र निभाया है। लेकिन फिर भी चंद आलोच आलोचक हैं जो अपनी बात कर देते हैं, कभी कोई बस ख़राब हो जाती है उस पर अपनी टिप्पणियाँ लिख देते हैं। लेकिन जब इतना बड़ा फ्लीट हम चलाते हैं और उसके संचालन में कई तरह की दिक्कतें हैं, हम प्रतिस्पर्धा के दौर से भी गुजरते हैं और और रात रात्रि का राजा तो एच आर टी सी ही है। अगर आप यहाँ से कहीं भी जाएं, यहाँ से दिल्ली जाएं, किधर जाएं, आप देखें सारी रात हमारी बसें भागती हैं। लेकिन इसके बावजूद हमारी अपनी दिक्कतें हैं और लेकिन हम कोशिश करते हैं कि हम हमारे जो कर्मचारी हैं हम उनको समय पे तनख्वाह दें, समय पे पेंशन दें। और पिछले सात आठ महीने में, आठ महीने हो चुके होंगे, लगातार हमने कोशिश की है कि ना तो पेंशन टूटने पाए, ना सैलरी टूटने पाए और कर्मचारियों को हम एक परिवार की तरह डील कर रहे हैं। और सारा कर, सारे कर्मचारी भी इस बात से वाकिफ़ हैं कि किस ढंग से हम इसको मैनेज कर रहे हैं, ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं, हम अपने बस अड्डों को कैसे ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं। आपने देखा होगा दो कुछ पिछले कुछ दिनों से लगातार himachal pradesh के सब बस अड्डों को सजाया गया है, संवारा गया है।